हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक नोवेल की स्टोरी पढ़ेंगे दोस्तों, जिसका नाम है in the castle of my skin, जिसे लिखा था George Lamming ने। जॉन Lamming ने इसमें एक अपनी सेमी ऑटोबायोग्राफी दिखाई है दोस्तों, और इसे उन्होंने पब्लिश कराया 1970 में। इसमें उन्होंने कैरेबियन नैरेटिव स्टाइल में लिटरेचर को दिखाया है और इसमें दो तरह की चीज़ों को उन्होंने दिखाया है। इसमें ओल्ड वर्ल्ड है और एक न्यू वर्ल्ड है। ओल्ड वर्ल्ड से कहने का उनका मतलब है अफ्रीका और न्यू वर्ल्ड कहने का मतलब है अमेरिका। ऐसा उन्होंने क्यों कहा, यह हम आगे जानेंगे। यह एक थर्ड पर्सन नैरेटिव स्टोरी है। इसमें उन्होंने बारबडा से अमेरिका जाने की जर्नी को दिखाया है। तो पहले हम George Lamming के बारे में जानते हैं। तो George Lamming का जन्म हुआ है दोस्तों 8 जून 1927 में और अभी ये 93 ईयर के हैं बारबेडियन में। बारबेडियन एक बारबाडोस को कहते हैं दोस्तों, जो कि कैरेबियन कंट्री में है। यह अपने टाइम में नोबलिस्ट, एसेस्ट, पोएट और एकेडमिक रह चुके हैं। इन्होंने काफ़ी सारे नॉवेल्स लिखे। कुछ फेमस नोवेल है narrative of my person, the immigrants और ऑफ कोर्स जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं in the castle of my skin. इसे 1953 में लिखा गया, 1970 में पब्लिश कराया गया। तो आइए दोस्तों हम स्टोरी की शुरुआत करते हैं। कहानी की शुरुआत होती है दोस्तों जॉर्ज के नाइन्थ बर्थडे पे। जब उसका बर्थडे हो रहा होता है दोस्तों तो उस गांव में फ्लड आने वाली होती है। उस गांव का नाम होता है दोस्तों क्रेगटन विलेज। उसमें बाढ़ आने वाला होता है। लोग खुश इसलिए हो रहे होते हैं उसके बर्थडे में कि बारिश आ रही होती है और बारिश से फसल अच्छी होगी, इसलिए वो खुश थे और वो कह रहे थे कि ये भगवान की ब्लेसिंग्स है कि आज जॉर्ज के नाइन्थ बर्थडे पे वर्षा हो रही। पर जॉर्ज को ऐसा लग रहा होता है दोस्तों कि मेरा बर्थडे जो नाइन्थ बर्थडे वो काफ़ी फीका मन रहा है, पूरे विलेजर्स मेरे साथ तो हैं पर मज़ा नहीं आ रहा है, कुछ है ही नहीं मेरा बर्थडे में। तो उसकी माँ जो है उसे बताती है कि बारिश हो रही है बाहर, तो मैं तुम्हारे बर्थडे में कुछ ला तो नहीं सकती, पर मैं तुम्हारे बर्थडे में गाना गाना चाहती हूँ ताकि तुम्हें अच्छा लगे। और जब उसकी जॉर्ज की माँ जब गाना गाना स्टार्ट करती है दोस्तों, तो सारे विलेजर्स मिलकर उसे ज्वाइन करते हैं और वो लोग भी गाना गाने लगते हैं ताकि जॉर्ज को अच्छा लगे। और जब वो लोग जॉर्ज के बर्थडे पर गा रहे होते हैं दोस्तों, तब जॉर्ज और उसके फ्रेंड को यह एक्टिविटीज़ होती है कि हम लोग अभी तक क्या कर रहे थे। बस एक बेंच पे बैठते थे और पूरा दिन बस तीन ही टॉपिक को बार बार डिस्कस करते रहते थे, marriage, death and mutual illness. मतलब हम लोग लाइफ के बारे में ही सोच रहे होते हो रहे थे अभी तक। पूरे बेंच दिन भर हम लोग बेंच में स्पेंड कर देते थे और यही सोचते थे। पर अब हम लोग में मैच्योरिटी आनी चाहिए क्योंकि हमारा ये नाइन्थ बर्थडे है, जॉर्ज कहता। इन बातों पे हाईलाइट करके वो जॉर्ज ये कहना चाह रहा था अपने दोस्तों से कि बॉयज़ जो होते हैं वो कॉलोनियल एजुकेशन को डिस्क्राइब नहीं कर पाते हैं और उसमें फंस कर रह जाते हैं। हमें इससे आगे बढ़ना है और इसको लीव करके और आगे एक्सप्रेस करना है अपनी लाइफ। इसके बाद जॉर्ज ये भी कहता है कि हमें ना अब मैच्योर्ड हो जाना चाहिए और टॉक करना चाहिए अमेरिकन और उनके रिलीजियन लैंग्वेजेस के बारे में, ताकि हम उन्हें अच्छे से समझ सकें। हमें यह सब सीखना होगा क्योंकि अगर हम ये सब नहीं सीखेंगे तो हम अपने आप को एक्सप्रेस कैसे करेंगे सोसाइटी में और कैसे आगे बढ़ पाएँगे। इसके बाद जॉर्ज जो है दोस्तों वो थोड़ा हट जाते हैं स्टोरीज और कहते हैं कि मेरी स्टोरीज़ आपको थोड़ा कंफ्यूज कर रही होगी क्योंकि मैं ट्रेडिशनल प्लॉट ऑफ स्ट्रक्चर में नहीं लिख पाता, ना ही मेरी स्टोरी जो है वो ब्रिटिशर्स और अमेरिकन स्टाइल में होते हैं। मैं एक कैरेबियन नैरेटिव की तरह लिखता हूँ, इसलिए मेरे उसी में सारे कैरेबियंस में होते हैं, तो कंफ्यूज ना हो। इसके बाद जॉर्ज कहते हैं दोस्तों कि मेरा जो बेसिकली इस नॉवेल को डेडिकेटेड है कि मेरे जो सोसाइटी में एक रिच पीपल और पुअर पीपल का बाउंड्री है। बेसिकली जो रिच पीपल हैं वो तो कुछ भी हो सकते, पर पुअर को एक स्पेसिफिकली स्किन कलर में दिखाया गया है कि जो ब्लैक स्किन कलर्स के पीपल होते हैं वो पुअर ही होते हैं। इन्हें निग्रो पीपल बताया जाता है। इसी चीज़ को मैंने in the castle of my skin में दिखाया है कि किस तरह स्किन कलर जो है वो डिपेंडेंट है रिच और पुअर कहने पे। यह स्टोरी जो मेरी नाइन्थ बर्थडे से स्टार्ट हुई थी और मुझे काफ़ी ज़्यादा ये माना जा रहा था कि विलेज में कि मैं एक भगवान का दिया हुआ बच्चा हूँ जिसके नाइन्थ बर्थडे में पानी बरसा है, वो एक फ्लड का रूप ले लेता है और वहीं से यह हो जाता है कि यह बुरा था या अच्छा था। पर जब मैं निग्रो पीपुल्स में के रेस में आ जाता हूँ, तब मुझे ऐसा लगने लगता है कि मैं भी इनमें शामिल हो गया जिसमें, जिस सोसाइटी में लोग यह कहते हैं कि ब्लैक स्किन है तो यह पुअर पीपुल है। इसके बाद जॉर्ज यह कहते हैं दोस्तों कि मैं चाहता था कि मैं अमेरिकन रिलीजन्स को समझूं, उनके लैंग्वेजेस को समझूं, उनके रहने के तौर तरीकों को समझूं, पर यह तो सिर्फ एक सोसाइटी की तरह रहते हैं जिसमें वाइट पीपल ही बेस्ट हैं और जो ब्लैक पीपल हैं वो निग्रो पीपल के नाम से जाने जाते हैं। अब निग्रो पीपल क्या है दोस्तों, ये आपको जानना है तो Grass is Singing by Doris Lessing जो मैंने नॉवेल बनाई है वो देखें, आपको समझ में आएगा कि निग्रो पीपल्स क्या मायने रखते थे, कितने निचले दर्ज के पीपल को कहा जाता था। यही सब जॉर्ज इसमें बता रहे हैं। आप वो नॉवेल देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि निग्रो पीपल्स क्या होते हैं और उनके हेल्प करने से क्या मिलता है। तो इसमें बेसिकली जॉर्ज ये दिखाना चाहते हैं दोस्तों कि अमेरिकन रिलीजन और कल्चर में यह दिखाया गया है कि जो ब्लैक पीपल्स हैं वो एक नीग्रो पीपल हैं और इनमें एक रेस है, नीग्रो रेस है, जिसमें इन्हें हमें नीचा दिखाना है और हमें आगे बढ़ना है क्योंकि वाइट पीपल्स are best. इसके बाद जॉर्ज यह कहते हैं दोस्तों कि अब मैं बड़ा हो चुका हूँ और मैं बिजनेस मीटिंग्स करने लगा हूँ, पर आज भी मुझे यह बातें खोदती है कि मैं निग्रो हूँ, क्योंकि जब मैं अमेरिका से वापस आया और जब वो अपने विलेज कैरेक्टन विलेज जाते हैं दोस्तों, तब उन्हें पता चलता है कि उनका विलेज जो है वो उसका विनाश हो चुका है, सारे लोग इतर बितर हो चुके हैं, पूरा विलेज ख़त्म हो गया है। क्यों? बस एक सिंपल वार से, वर्ल्ड वार टू में जो नीग्रो पीपल्स के साथ हुआ वह वह डिस्क्राइब करते हैं कि सिर्फ एक स्किन कलर के कारण पूरा का पूरा मेरा गांव तबाह हो गया। उनके साथ उनका वह दोस्त भी आया था जिसे वह समझा रहे थे अपने नाइन्थ बर्थडे में दोस्तों, जिनका नाम था टेम्पर। टेम्पर कहते हैं कि ऐसा लगता है, ऐसा देखने में लगता है जैसे कि वुल वुल्फ्स जो थे वो सीप को खा गए। क्यों? सिर्फ एक रेसिज्म में, कलर डिस्क्रिमिनेशन में। इसमें टेम्पर और जॉर्ज यह सोचने लगते हैं दोस्तों कि वो जो पीपल्स थे वो वुल्व्स थे और उन्होंने निग्रो को एज अ शीप खा लिया और उन्हें ख़त्म कर दिया। क्यों? क्या वो निग्रो पीपल्स जो थे, जिनके स्किन कलर डिफरेंस थे उनसे, उन्हें क्या रिस्पेक्ट नहीं मिलनी चाहिए थी? उन्हें वह अजीब तरह से ट्रीट करते थे। क्या ये हम लोगों पे इनजस्टिस नहीं था?